Hello students, a huge welcome to my YouTube channel. तो देखो आज हम लोग क्या करेंगे, principle of inheritance and variation के जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उसको डिस्कस करेंगे। इसमें से कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो डायरेक्टली एनसीईआरटी की लाइन से लिए गए हैं और एनसीईआरटी से लिए गए क्वेश्चन में पता है NEET में आ सकते हैं, तो हम उसको डिस्कस यहाँ पर करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया, the allele which gets expressed in both heterozygous and homozygous condition is known as the dash allele. तो देखो आपको पता है लॉ ऑफ डोमिनेंस से कि होमोजाइगस में तो सब जो रिसेसिव होता है वो भी अपने आप को एक्सप्रेस करता है और डोमिनेंट भी करता है, लेकिन डोमिनेंट अपने आप को हेट्रोजाइगस कंडीशन में भी क्या करता है, एक्सप्रेस करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डोमिनेंट एलील। समझ गए इसको, the answer will be dominant allele. ये अपने आप को हेट्रोजाइगस कंडीशन में भी क्या करेगा, एक्सप्रेस कर लेगा। ओके, सेकंड क्वेश्चन जो यहाँ पर है वो है, if a man with blood group A marries a woman with the blood group O. जो मैन है वो ब्लड ग्रुप ए है, यहाँ पर मेल ले लेते हैं, ब्लड ग्रुप ए है, और जो फीमेल है उसका ब्लड ग्रुप यहाँ पर क्या है, ब्लड ग्रुप है यहाँ पर बेसिकली ओ। ओके, ये जब आपस में मैरिज करेंगे तो इनके जो पॉसिबल ब्लड ग्रुप्स होंगे इनके बच्चों के, वो क्या हो सकते हैं, क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है। तो एक बात हमेशा याद रखें, जब पॉसिबिलिटी पूछी जाती है ना तो कभी भी होमोजाइगस नहीं लेते हैं, हमेशा कोशिश करते हैं हेट्रोजाइगस में। जैसे ए है तो ए का हेट्रोजाइगस क्या होगा, I A and small I. अब ओ का तो कोई हेट्रोजाइगस हो नहीं सकता, ये स्मॉल आई स्मॉल आई ही होगा यहाँ पर, है कि नहीं है। इनको लेंगे और हम लोग प्यूनिट स्क्वायर में चुपचाप रख देंगे और फिर देखेंगे क्या क्या यहाँ पर बन रहा है। तो यहाँ पर बनेगा I A and small I for the male and small I small I for the female. तो यहाँ पर पहले बार क्या बनेगा, आई ए और स्मॉल आई मतलब ए ब्लड ग्रुप, फिर आई आई मतलब ओ ब्लड ग्रुप, फिर आई ए और स्मॉल आई मतलब ए ब्लड ग्रुप, और आई एंड आई मतलब ओ ब्लड ग्रुप। तो ए और ओ पॉसिबल टाइप्स यहाँ पर बन सकते हैं उनके बच्चों के। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा यहाँ पर। Got it. तो याद रखना जब भी पॉसिबिलिटी पूछे होमोजाइगस या हेट्रोजाइगस, अगर चॉइस हो तो हम हेट्रोजाइगस ज़्यादा लेंगे, ठीक है। Next question, haemophilia is rare in women because. Haemophilia rare होता है वुमेन में क्यों? क्योंकि it is a recessive autosomal disorder. गलत बात है, रिसेसिव हो ही नहीं सकता, ये तो आपका बेसिकली यहाँ पर सॉरी ऑटोसोमल हो ही नहीं सकता, ये तो क्या होता है, एक्स लिंक्ड होता है। तो रिसेसिव होगा लेकिन एक्स लिंक्ड होगा, ये तो गलत हो जाएगा। Women are homozygous, women homozygous होती बात सही है। वुमेन जो होता है ये एक्स एक्स होते हैं, जब तक दोनों एक्स के ऊपर जीन म्यूटेट नहीं करेगा बीमारी दिखाई नहीं पड़ेगी। It is a right answer. They have only one X chromosome, नहीं हो सकता, इनके पास दो एक्स क्रोमोसोम होता है। They are more resistant to this, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, हीमोफीलिया रेयर क्योंकि वुमेन कैसी है, होमोजाइगस। अगला है gene for alpha thalassaemia is present on chromosome. Directly NCERT का क्वेश्चन है। एनसीईआरटी में है कि अल्फा थैलासीमिया के लिए जो जीन होता है वो क्रोमोसोम किस पर होता है, क्रोमोसोम 16 पर पाया जाता है। बीटा थैलासीमिया के लिए क्रोमोसोमल, आ, क्रोमोसोम 11 पर होता है और अल्फा के लिए क्रोमोसोम 16 पर होता है। दो जीन होते हैं, आपको याद होना चाहिए यहाँ पर, H B A one and H B A two. Important क्या है कि दोनों क्लोजली लिंक्ड जीन है, ये एनसीईआरटी में लिखा है, इसको आप टिक कर लेना, क्लोजली लिंक्ड जीन है दोनों यहाँ पर।
ओके, अगला है if a colour blind man marries the daughter of a colour blind father then the next generation will be. अगर कोई कलर ब्लाइंड मैन है इसका मतलब उसका जीनोटाइप क्या होगा, एक्स सी वाई, ये हो जाएगा मेल के लिए। और इसने मैरी किया है daughter of a colour blind father, इसका मतलब है जो डॉटर है यहाँ पर वो बेसिकली कलर ब्लाइंड, आ, फादर की। अब तुम्हें पता होना चाहिए कि जो वुमेन है उसका जीनोटाइप एक्स एक्स होगा, इसके पापा जो थे वो कलर ब्लाइंड थे, इसका मतलब एक एक्स उसको अपने पापा से मिला होगा इस लड़की को, तो ये क्या हो जाएगा एक्स एक्स सी, मतलब ये कैरियर वुमेन होगी यहाँ पर। ओके, और ये जो कैरियर वुमेन यहाँ पर होगी ये हमको पूछ रहा है कि नेक्स्ट जनरेशन में क्या होगा, वो क्रॉस करके देखते हैं। तो मेल के लिए एक्स सी वाई रखते हैं हम लोग जो कि दिया हुआ है कलर ब्लाइंड मैन है, और वुमेन के लिए एक्स सी एक्स रखते हैं। तो अगर इसको रखें हम लोग तो देखो आंसर क्या आएगा, पहले में एक्स सी एक्स सी मतलब colour blind women, X C Y मतलब कलर ब्लाइंड मेल या बॉय, और एक्स एक्स सी मतलब कैरियर और एक्स वाई मतलब नॉर्मल। तो पहला बोला none of the daughter will be colour blind, कोई भी डॉटर कलर ब्लाइंड नहीं होगी, ये गलत हो गया क्योंकि आपको पता है एक तो डॉटर कलर ब्लाइंड है। All the son will be colour blind, नहीं दोनों सन कलर ब्लाइंड नहीं होंगे, एक होगा, तो ये भी गलत है। All the daughter will be colour blind, सारी डॉटर्स कलर ब्लाइंड होगी, ये भी गलत है, एक कैरियर है तो वो नॉर्मली दिखाई पड़ेगी, ये भी गलत है। Half the sons will be colour blind, हाँ ये सही है, दो लड़के बन रहे हैं, दो लड़के में से एक लड़का यहाँ पर कलर ब्लाइंड है, मतलब क्या है हाफ, तो D will be the right answer, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा डी वाला। नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग। How many of the following statements are correct, ये अच्छा क्वेश्चन है, कितने यहाँ पर स्टेटमेंट करेक्ट हैं। पहला बोला है recombination of gene is directly proportional to the strength of linkage, gene का रिकॉम्बिनेशन जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, लिंकेज के स्ट्रेंथ पे। ये चीज़ गलत है, जितना लिंकेज का स्ट्रेंथ होगा उतना कम रिकॉम्बिनेशन। देखो इसका बात समझो यहाँ पर, इसमें क्या है, रिकॉम्बिनेशन जो होता है प्रोपोर्शनल वन अपॉन लिंकेज, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है इसका मतलब क्या है कि रिकॉम्बिनेशन आपका डायरेक्टली लिंकेज के स्ट्रेंथ के ऊपर नहीं हो सकता, ये गलत बात है, ठीक है ना। जितना लूज होगा लिंकेज उतना ज़्यादा होगा रिकॉम्बिनेशन। अगला स्टेटमेंट सेकंड है, more the distance between the two genes, जितना ज़्यादा डिस्टेंस होगा क्रोमोसोम पर जीन के बीच में, less the strength of linkage. हाँ ये आया, जितना दूर दूर होंगे उतना कम लिंकेज होगा, वो पास नहीं होंगे, तो ये सही है। और तीसरा है रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी distance between the genes present on chromosome. हाँ ये भी सही है, जितने दूर दूर होंगे उतना कम लिंकेज होगा, जितना ज़्यादा लिंकेज होगा उतना वो रिकॉम्बिनेट करेंगे, तो ये वाला भी सही है, पहले को छोड़ के बाकी दोनों सही है यहाँ पर। तो answer will be two statement यहाँ पर राइट है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर टू। ओके, अगला, in male and female honey bees gametes are produced by. Male और फीमेल हनी बी में गेमिट कैसे बनती है? मेल तो हैप्लॉइड होता है और हैप्लॉइड हमेशा अपना गेमिट कैसे बनाता है? माइटोसिस से, क्योंकि हैप्लॉइड चीज मियोसिस कर ही नहीं सकती। और फीमेल डिप्लॉइड होती है यहाँ पर, तो वो अपना गेमिट कैसे बनाएगी? मियोसिस से, इसलिए बोलते हैं हैप्लोडिप्लॉइडी वाला। और ये डायग्राम भी एनसीईआरटी में बना हुआ है, उसमें लिखा है माइटोसिस एंड मियोसिस। तो आंसर क्या होगा? माइटोसिस एंड मियोसिस रिस्पेक्टिवली, मतलब सी ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। ओके, मेल होगा माइटोसिस से रिप्रोडक्शन करेगा और फीमेल मियोसिस करके।
अगला, the total number of progenies obtained through the dihybrid cross of Mendel is 1280 in F2 generation, how many of these are recombinant. अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पर। देखो डाई हाइब्रिड क्रॉस बोला है और डाई हाइब्रिड क्रॉस में क्या रेशियो बनता है, nine ratio three ratio three ratio one, ये रेशियो बनेगा यहाँ पर। और अगर इसमें बात करें तो ये 9 और ये जो एक है ये पेरेंटल होते हैं, ये 3 और 3 क्या होते हैं, ये 6 होते हैं यहाँ पर रिकॉम्बिनेंट। तो अगर हम लोग डाई हाइब्रिड की बात करें उसमें 6 रिकॉम्बिनेंट बनता है एफ टू में। तो इस 6 रिकॉम्बिनेंट में बात करें तो कितना बोल रहा है आपका यहाँ पर 1280 में से निकलेगा, तो 1280 उसमें से आपको 6 और कितने में से अपॉन 16, थोड़ा आपका यहाँ पर 16 टोटल होते हैं आप करोगे तो डाई हाइब्रिड क्रॉस में। तो उसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो 16 से ये आपका जाएगा अप्रॉक्सीमेट, I think 8 times, तो 80 और 680 कितना हो जाएगा, 80 और 6 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 480, तो आंसर कितना आ जाएगा 480। 1280 को 6 से मल्टीप्लाई करके 16 से डिवाइड क्यों किया गया, क्योंकि 6 रिकॉम्बिनेंट बनते टोटल 16 में से, इसीलिए ऐसा किया गया। तो आंसर कितना आएगा 480 यहाँ पर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, which among the following is an incorrect statement. ये क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ कि आप चैट बॉक्स में इसका आंसर लिखो कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताना, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर क्या होगा, इसको पढ़ के, ठीक है ना, ओके। और लास्ट में बता देता हूँ, dominance is not an autonomous feature of a gene और द प्रोडक्ट. ये डायरेक्ट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, अगर आप एनसीईआरटी में जाओगे ये आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो ये डायरेक्ट एनसीईआरटी का हो जाएगा। और ये दिया हुआ है dominance is not an autonomous feature of a gene और द प्रोडक्ट, सही बात है यहाँ पर, एकदम सही है। और इसका रीज़न दिया है क्योंकि it depends as much on the gene product and production of a particular phenotype from this product. एकदम सही बात है ये कि डोमिनेंस कभी भी ऑटोनॉमस फीचर नहीं होता किसी जीन का, ये डिपेंड करता है जीन के प्रोडक्ट के ऊपर और एक पर्टिकुलर फिनोटाइप के ऊपर जो उस प्रोडक्ट से बेसिकली यहाँ पर बन रहा है। डायरेक्टली एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये आपको दिया गया है। को डोमिनेंस जब आप पढ़ोगे तो को डोमिनेंस में पूरा आपका जो लास्ट पैरा है inheritance of टू जीन्स के पहले, वहाँ पर ये आपका दिया गया एकदम लास्ट में। आप वहाँ पर देखोगे तो उसमें लिखा होगा dominance is not an autonomous feature of a gene, ठीक है। तो ये डायरेक्टली वहाँ से लिया गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बोथ एजर्शन रीजन करेक्ट, और ये आपका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, दोनों करेक्ट हैं और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन डिस्कशन के लिए, नीट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एनसीईआरटी के समझने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.